गुड मॉर्निंग शेरों, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। आ जाओ सभी, फटाफट आ जाओ, आ जाओ, जल्दी जल्दी आ जाओ, क्लास आपकी शुरू हो चुकी है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है, पूरे एक घंटे की क्लास होगी, बिल्कुल तन मन धन सब कुछ लगा के बैठना। हाँ भाई, तन मन लगाना, धन नहीं, धन नहीं लगेगा यहाँ पे, हाँ उसको रखे रहो। तो सुनो, कल हम लोगों ने क्या पढ़ा था बच्चों? कल हम लोगों ने पढ़ा था भौतिक परिवर्तन और रासायनिक परिवर्तन, जिसमें हमने आपको बहुत सारी चीज़ें बताई तो थी, लेकिन कुछ चीज़ें अभी आपको और इम्पॉर्टेंट है जो जाननी है, ठीक है। तो इस क्लास को बिल्कुल दिल थाम के पढ़ना और पूरा एंड तक पढ़ना, बीच में जाना नहीं है, ठीक है। प्रतीक जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, सुमन कुमार राइडर जी जुड़ चुके हैं, जितेंद्र कुमार जुड़ चुके हैं, रेणु चौधरी, विपिन और सुजीत, जगदीश पाल, शिवम मिश्रा, आदित्य, दयाराम, अंजना और दीपक यादव, मनोज कुमार, हिमांशु, प्रीति विश्वकर्मा और सुधांशु माथुर, पूनम यादव, पीयूष पाठक और अमीन इनका नाम है, और नाव्या गुप्ता। ठीक है, जूही जी आपका भी कमेंट आ रहा है, ओके। तो सभी साथी फटाफट इस सेशन को लाइक करो बाबू जल्दी से, और अपने दोस्तों में शेयर कर दो। लाइक और शेयर आपकी जिम्मेदारी है, बहुत जल्दी करो, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं। आज इसके आगे पढ़ेंगे जो कल पढ़ा था आप लोगों ने, उसके आगे, ठीक है बच्चा। चलिए, तो बिल्कुल देर नहीं करना बाबू, आगे बढ़ते हैं हम लोग। प्रियांशु मौर्य जी कमेंट आ रहा है आपका, प्रियांशु जी, विजय जी आपका भी कमेंट आ रहा है, सभी बच्चों के कमेंट आ रहे हैं। आप लोग मुझे ये बताओ, कल की क्लास में आप जुड़े थे कि नहीं? कल की क्लास में भी जुड़े थे ना आप लोग? बेटा कल हम लोगों ने फिजिकल चेंज एंड ये केमिकल चेंज पढ़ा था, पढ़ा था ना? तो इसमें आज कुछ और भी गहराई में जाने वाले हैं, कुछ और भी एग्जाम्पल समझ लो, एक प्रकार से ऐसे जान लो। देखो कोई भी चीज़ समझना बहुत ज़रूरी है, अगर तुम समझ लिए ना तो एग्जाम में इसे खुद से लिख सकते हो, कोई बहुत बड़ी बात है नहीं। हाँ, परीक्षा में खुद से लिख सकते हो, कोई बहुत बड़ी बात इसमें है नहीं। हाँ, अगर नहीं समझोगे तो देखो बेटा रट के जाओगे, भौतिक परिवर्तन क्या है, भौतिक परिवर्तन क्या है, भौतिक परिवर्तन क्या है, तो याद होगा नहीं, पेपर में कुछ हिलने वाला नहीं है। हाँ? इसलिए याद करके नहीं जाना, समझ के जाना है। देखो हमारे दैनिक जीवन में बहुत सारे चेंज होते हैं, बहुत सारे बदलाव होते रहते हैं, उनमें कुछ टेम्प्रोरी होते हैं, कुछ परमानेंट होते हैं। हम्म? जैसे देखो मौसम बदल जाता है, ये टेम्प्रोरी होता है। हाँ, ऐसा तो नहीं कि हाँ गर्मी पड़ने लगी दो चार दस साल गर्मी पड़ती है, नहीं ना। ये तो एक सिंपल सा उदाहरण व्यवहारिक तुम्हें समझाने के लिए है।
आपने देखा होगा आपके आसपास पेड़ पौधे सूख जाते हैं कभी कभी हम्म? ये क्या है? ये परमानेंट है। हाँ? कभी अगर कोई पेड़ सूख गया है, दोबारा हरा नहीं होगा अगर वो सही सही का सूख गया है। हाँ बाकी नीचे से हरा है, ऊपर पत्ती पत्ती सूख गई, वो अलग बात है, फिर हरा हो जाएगा। समझ रहे हो ना? और ऐसे समझ लो भौतिक परिवर्तन में जो परिवर्तन रंग रूप, हाँ, गलनांक, क्वथनांक, घनत्व और बहाव, अगर आगे बात करें थोड़ा सा दृढ़ता इत्यादि के आधार पर होता है, वो टेम्पोररी होता है, वो परमानेंट नहीं होता है। जैसे आपने देखा होगा पानी वगैरह गर्म हो जाता है गर्मी में, हाँ, फिर रात में मान लो तुम छत पे रखे हो, रात में मौसम ठंडा हुआ, सुबह तक नॉर्मल हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा। या फिर तुम पानी बॉयल करके रख रहे हो, ठंडा हो जाता है। ये सब क्या है? ये परमानेंट नहीं है। ये तो फ़िलहाल तुम्हारे लिए कुछ कम समझ वाला है। अच्छा समझ वाला ये है कि बर्फ़ का पानी बनना, पानी का बर्फ़ बनना, ये भौतिक परिवर्तन का सबसे अच्छा उदाहरण है। आपने देखा होगा बर्फ़ पिघल करके पानी बन जाती है। गर्मियों में बच्चे अपने बॉटल में बर्फ़ जमा जमा के लाते हैं, स्कूल में पीते हैं गला गला के, हाँ, तो बर्फ़ से क्या बन जाता? पानी। लेकिन अगर उसी पानी को तुम फिर से फ्रीजर में रख दो तो फिर से बर्फ़ बन जाएगी। समझ रहे हो ना? तो ये क्या है बेटा? भौतिक परिवर्तन है। आपने देखा होगा अधिकांश घरों के कांच टूट जाते हैं। अरे कुछ लोग, हम लोग दर्पण देखते हैं, जो आँख अपना थोबड़ा देखते हैं मेकअप वेकअप करने के बाद में, कोई कोई गिरा देता है वो भी टूट जाता है। तो हम लोग तो उसको फेंक देते हैं, टूट गया फेंक दो। लेकिन वो क्या है, कंपनियों में उनको कांच को पिघला करके फिर से नया वही कांच बनाया जा सकता है। हाँ, कांच वैसे फिर से बन जाएगा। ये भौतिक परिवर्तन है। मतलब ऐसा नहीं कांच टूट गया तो लकड़ी बन गया, ऐसा तो नहीं हुआ ना कि कांच टूट के लकड़ी बन गया, नहीं ना। तो ये क्या है, कांच टूटने के बाद भी कांच ही रहा, वो भौतिक परिवर्तन है, रासायनिक परिवर्तन नहीं है। रासायनिक परिवर्तन ऐसे है बेटा जैसे लकड़ी जल के राख बन गई। मान लो हम मर जाएंगे, लोग जला देंगे हमें, तो क्या होगा, राख बन जाएगी शरीर। ये रासायनिक परिवर्तन है, फिर हमारी बॉडी दोबारा नहीं आएगी। हाँ, दूसरे लोग को इसलिए नहीं बोल रहा हूँ तुम्हें बुरा ना लगे। तो जब कोई इंसान की मृत्यु हो जाती है, उसे जला दिया जाता है, तो फिर से वो दोबारा इंसान नहीं बनता है, उसकी बॉडी नहीं बनती है बाद में। हाँ, लोगों का मानना है कि हाँ फलाने जगह पैदा हो गए, दूसरी शरीर आत्मा ले ली, वो अलग बात है। हाँ, तो कोई चीज़ जब जल जाता है तो उसमें भौतिक परिवर्तन नहीं रहता है, वो रासायनिक परिवर्तन होता है परमानेंट के लिए। समझ रहे हो ना? कोई चीज़ तोड़ देते हो तो वो भौतिक परिवर्तन कह सकते हो, लेकिन अगर उसे जला दिए तो फिर वो ख़त्म हो गया, रासायनिक परिवर्तन हो गया।
Priya Sharma ji good morning, Pushpalata ji good morning, Renu, Anwar ji good morning, सभी को गुड मॉर्निंग। बेटा पढ़ाई कर लो जो हो रहा पहले। Mahendra Sakhya good morning, Abhishek Singh good morning. देखो समझो, पहले जो बता रहा हूँ उसको समझ लो, ज़्यादा बोलो ना। कपड़ों का सूखना भौतिक परिवर्तन है। हाँ, कपड़ों का सूखना क्या है? भौतिक परिवर्तन है। देखो हम लोग रोज़ नहाते हैं, अरे हम लोग नहाते हैं, कुछ गधे हैं जो एक महीने में नहीं नहाते हैं, हाँ कुछ हैं जो सुख सुमान नहाते हैं, कुछ संडे फंडे नहाते हैं, तो वो तो बात अलग हो गई फ़िलहाल। हाँ जो लोग नहाते हैं तो कपड़े भी धुलते हैं अधिकांश, कुछ लोग हैं जो नहाए चाहे ना लेकिन कपड़ा ज़रूर धुलते हैं। तो कपड़े देखो सूख जाते हैं ना, अब ऐसा तो नहीं कि सूख गया परमानेंट दो, दो चार दस बीस साल के लिए फिर दोबारा नहीं गीला होने वाला, नहीं ना, फिर पानी डालोगे फिर गीला हो जाएगा, फिर सूख जाएगा। यानी कपड़े का सूखना क्या है बताओ, भौतिक परिवर्तन है कि केमिकल परिवर्तन है, मतलब रासायनिक। अगर भौतिक परिवर्तन है बेटा तो तुम पी लिख के कमेंट करो, पी का मतलब फिजिकल चेंज है। अगर रासायनिक परिवर्तन है तो सी लिख के कमेंट करो, मतलब केमिकल चेंज। सभी बच्चे बताओ, कपड़ों का सूखना कौन सा परिवर्तन है, भौतिक या रासायनिक? Preeti Vishwakarma ji good morning, Sudhanshu Mathur, Shivam, Yashraj, Ravi. बेटा देखो तुम लोग क्लास को शेयर नहीं कर रहे हो, मज़ा नहीं आ रही, इतना जान लो, बिल्कुल हमारे दिल से जो है ना वो आत्मा कह रही कि अच्छा नहीं लग रहा है, ये बच्चे बड़े खतरनाक हैं। बहुत अच्छे। Pooja Kumari very good, Navya Gupta, Raj Kishore, Kanhaiya, Rahul, Deepak, Ravi, Pritam, Nitesh, Anwar, Dharmendra, Vijay. हाँ बहुत अच्छे बेटा। तो क्या है, कपड़ों का सूखना भौतिक परिवर्तन है, कपड़ों का सूखना भौतिक परिवर्तन है। अच्छा एक बात बताओ, आ, चीनी को हम लोग पानी में घोलते हैं? नहीं घोले तुम्हारे गल में चीनी होगी, पानी में घोल लेना। हाँ मतलब थोड़ा पानी में थोड़ा चीनी डालना, बहुत ज़्यादा नहीं, बर्बाद नहीं करना। अब एक चीज़ समझो, हम पी को मान लो ए मान लेते हैं, ठीक है, और सी को बी मान लेते हैं। तो अब ये बताओ बेटा कि चीनी का पानी में घुलना कौन सा परिवर्तन है? आकाश जी बताओ, सुनील, आकाश कुमार गुप्ता, बनवारी, शंकर, मोहम्मद तारिक। चीनी का पानी में घुलना अगर भौतिक परिवर्तन है तो ए लिख के कमेंट करोगे, अगर रासायनिक परिवर्तन है तो बी लिख के कमेंट करोगे। चीनी का पानी में घुलना अगर भौतिक परिवर्तन है तो ए लिख के कमेंट करोगे, अगर रासायनिक परिवर्तन है तो बी लिख के कमेंट करोगे। नीरज कुमार, दयाराम, सुधांशु, देखो बेटा जल्दी जल्दी से जवाब दो फटाफट। एलपीजी गैस का जलना, बेटा गैस का जलना तो सीधा सा बात है, रासायनिक परिवर्तन है, उसमें तो कुछ भौतिक हो ही नहीं रहा है। हाँ सीधी सी बात है। अंकित सिंह, अर्जुन, मोहम्मद तारिक, जूही, अभिषेक, रवि, ठीक है, बहुत अच्छे। तो बच्चा देखो कपड़ों का सूखना भी भौतिक परिवर्तन है, चीनी का पानी में घुलना भी क्या है?
भौतिक परिवर्तन है। आप आधा लीटर पानी में एक किलो चीनी घोलो, वैसे तो घुलेगी नहीं, आधा लीटर पानी में आधा किलो चीनी भी घुल जाए बड़ी बात है। घोल के देखो, अगर वो घुल गई पूरी अच्छी तरह से, उसे फिर से सुखा लो, भाई रख दोगे धूप में सूख जाएगा, फिर से पानी उड़ जाएगा, वाष्पित हो जाएगा। या फिर उससे हल्का गर्म कर सकते हो, गर्म करने पे, वैसे यहाँ गर्म करने पे भी पानी सूख जाएगा, वाष्पित हो जाएगा, तो चीनी बच जाएगी। मतलब वो परिवर्तन जो रिवर्स हो सके भौतिक परिवर्तन कहलाता है। ठीक है बच्चा। अच्छा एक बात बताओ, आप लोग क्लास को लाइक कहीं नहीं कर रहे हो भाई? हाँ क्या चाहिए बताओ बाबू, जल्दी से सभी क्लास को लाइक कर दो, दो मिनट आपके पास टाइम है। अपने व्हाट्सएप के जो भी ग्रुप है उनमें शेयर करके आ जाओ। हाँ व्हाट्सएप के स्टेटस में लगा दो, बस इतना तो करना है। जो बच्चे फेसबुक चलाते हैं या उनके मम्मी पापा का मोबाइल है, भैया दीदी चलाते हैं, उनके प्रोफाइल से भी शेयर कर सकते हो, इसमें कोई गंदी बात तो है नहीं, साइंस पढ़ाया जा रहा है। जल्दी इतना करके आओ, निवेदन है आप लोगों से सभी। चलो फटाफट करके आओ, उसके बाद फिर हम बात करते हैं आगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो अलग है, ये तो मैंने थोड़ा सा रिवाइज करवाया, वैसे कल बहुत अच्छा नहीं पढ़ाया था, टाइम नहीं था। आज हम पढ़ेंगे एलिमेंट एंड कंपाउंड। सभी बच्चे क्लास को शेयर करके आओ पहले, तुरंत हम इंतजार कर रहे हैं आप लोगों के शेयर करने का कि बच्चे हंड्रेड प्लस होने चाहिए। अब हंड्रेड नीचे रहेंगे तो मैं पढ़ाऊंगा ही नहीं। मैंने पहले भी बताया था कि तुम लोगों को बेटा देखो सौ के ऊपर करना है, सौ के नीचे नहीं रहने चाहिए बच्चे। हाँ जल्दी करके आओ, देर ना करो। देखो कहना पड़ता है, मजबूरी है, क्योंकि तुम सुनते नहीं हो, तुम सुनते नहीं हो ना। जल्दी करो, देर ना करो, बहुत जल्दी करो। सभी बच्चे अपने व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करके आओ, सेशन को लाइक करो, जल्दी देर ना करो भाई। देखो ऐसे मज़ा नहीं आ रही बबुआ। हाँ फटाफट लाइक कर दो तुरंत, देर ना करो। ऐसे ऊपर वाला निशान अंगूठा दबा दो कित से। सभी देखो यार, मैं पढ़ा रहा हूँ ना पूरी ईमानदारी से ना, आपको एक एक पॉइंट बता रहा हूँ बिल्कुल दिल से, तो मेरी भी बददुआएं लगेंगी अगर नहीं करोगे तो। हाँ बददुआ नहीं लगनी चाहिए किसी की, दुआ ही लगनी चाहिए। और हम दुआ करेंगे कि सब कुछ अच्छा हो, लेकिन आप लोग मेरी बात भी तो सुनो ना यार। आपको क्लास को लाइक कर देना है, अपने व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर देना है, टेलीग्राम का कोई ग्रुप है, चैनल है, उसमें भी शेयर कर दो। आपके जो भी यार दोस्त हैं जो पढ़ाई करते हैं नाइन टेंथ में, इलेवन ट्वेल्थ में, उनको भी भेज दो। हाँ यही तो करना है। चलो बहुत अच्छे, वेरी गुड, आप कर सकते हो, सब कुछ कर सकते हो आप, डोंट वरी। चलो।
अभिषेक कुमार बेटा कौन से कानून में लिखा है ये? हाँ ये कौन से कानून में लिखा है? सभी बच्चे तुरंत करके आओ भाई साहब से यार, जल्दी देर ना करो यार, और लाइक जरूर करो क्लास को, क्लास को लाइक करके शेयर करो बाबू, ऐसे मज़ा नहीं आ रही यार। देखो दिल मत तोड़ो एकदम से किसी गरीब का। हम्म कर दो ना, देर कहाँ लगना है। चलिए तो बच्चे आगे देखते हैं, आप लोग शेयर करते रहिए। रासायनिक परिवर्तन में कुछ उदाहरण देख लो। रासायनिक परिवर्तन में जैसे फल का पकना, फल का पकना, आम है, आम पक करके क्या बन जाता है? आम ही तो रहता है, का वो कटहल बन जाता है का? हाँ, आम है अगर कच्चा है तब भी आम ही है, अगर वो पक जाएगा तब वो क्या अमरूद बन जाएगा? तब भी तो आम ही रहेगा। तो मुझे ये बताओ फल का पकना कौन सा परिवर्तन है? सभी बच्चे देखो यार, हमारा पढ़ाने का ये मतलब नहीं कि हम जल्दी जल्दी चैप्टर ख़त्म कर दें, नहीं, तुम्हें एक एक बात तुम्हारे दिमाग में घुसेड़ दें, हमारी ये कोशिश है, और फिर निकले ना तुम्हारे दिमाग से। परीक्षा में जाओगे अगर कहानी याद रहेगी, हमारी ये सारे बातें याद रहेंगी ना, तुम आराम से कर लोगे, लिख लोगे, रटना नहीं पड़ेगा तुम्हें किताब खोल के रासायनिक परिवर्तन, रासायनिक परिवर्तन, रासायनिक परिवर्तन, आम का पकना, रासायनिक परिवर्तन, आम का पकना, रासायनिक परिवर्तन, इसे करोगे ना वहाँ जाके बुला जाओगे, रटना नहीं है। देखो इसको एक मिनट के लिए सोचो, एक मिनट के लिए सोचो, अगर कच्चा आम है वो पक गया तो भैया क्या वो दो दिन बाद फिर कच्चा हो जाएगा? या कोई ऐसी तकनीक है कि उसको फिर से कच्चा किया जा सकता है? नहीं, गधों सड़ जाएगा वो। भाई आम है अगर वो पक गया तो वो दस दिन बाद अगर रखे रहोगे सड़ जाएगा, गंधाएगा, में कीड़े पड़ जाएंगे। यानी आम पक गया तो पक गया, दोबारा से वो कच्चा नहीं होगा। तो ऐसा परिवर्तन जो परमानेंट के लिए हो जाए, सदा सदा के लिए हो जाए, वो भौतिक परिवर्तन नहीं है, वो रासायनिक परिवर्तन है। ठीक है, समझ गए ना? तो ये है। इसके अलावा अगर हम बात करें भोजन का पकना, भोजन का पकना भी क्या है बेटा? भोजन का पकना भी क्या है? ये भी आपका, हम्म, ये भी रासायनिक परिवर्तन है भैया। खाना खाते हो, हाँ खाना खाते हो, कोई भी अगर बच्चा खाना खाता है, इंसान है, जानवर है, शैतान है, भूत प्रेत है, तो वो खाना हजम हो गया मतलब गया। ऐसा नहीं कि उसको परसों पलटी करके फिर खा लेगा, नहीं ना। हाँ हाँ, किसी की तबीयत ख़राब है, पलटी हो गई, वो अलग बात है, लेकिन कोई उसे फिर दोबारा खाता नहीं है। तुम लोगों को सुन के बड़ा गंदा लग रहा होगा, लेकिन ये सब पढ़ना है तो समझना है। हुँ? भोजन का पकना भी क्या है? रासायनिक परिवर्तन है। भोजन का पचना भी रासायनिक परिवर्तन है। अभी मैं पचने का एग्जाम्पल बता रहा था। चावल ले लो, कुकर में कढ़ाई, भगोला, बाल्टी कैसी में उबाल लो उसको, भात बन जाए देसी भाषा में, तो उस भात को दोबारा चावल में कन्वर्ट नहीं कर सकते।
ये हो जाएगा बोलो, हो जाएगा भाई। कुछ लोग चावल बोलते हैं, वैसे सही सही देखा जाए तो भात ही बोला जाता है उसे। कैसे हमारे यहाँ पे बोला जाता है, आ, हमारे यूपी बिहार वाले सब जानते होंगे अच्छे से ये। हाँ, क्यों? जब वो कच्चा रहता है तब उसे चावल बोलते हैं हम लोग के यहाँ, हाँ ऐसा होता है। लेकिन अब हम लोग जब से इस दुनिया में आ गए नई वाली में, कच्चे को भी चावल, पुराने और पके को भी चावल, सबको चावल है बोलते हैं। हाँ, पापा को भी पापा बोलेंगे, दादा को भी पापा बोलेंगे, मतलब दो दो पापा। ये नए ज़माने की तकनीकी है। तो समझो, किसी भी खाद्य पदार्थ को अगर पका दिया जाए तो वो रासायनिक परिवर्तन हो जाता है, फिर वो दोबारा से खाद्य पदार्थ कच्चा नहीं हो सकता। समझ रहे हो ना? अंकित सिंह, अजय गेमिंग, दुर्गेश कुमार, लवकुश, बेटा समझ में आ रहा है? देखो बाबू, आप लोग क्लास को लाइक करो, ज़रूर करो, देर ना करो, ठीक है? आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो ये सब थे। इसके अलावा पत्तों का सूखना, पेड़ का सूखना, ये सब क्या है? रासायनिक परिवर्तन है। ऑक्सीकरण का होना भी क्या है? रासायनिक परिवर्तन है। तो बेटा ये सब हम आपको पीडीएफ दे देंगे PVR STUDY के Telegram channel पे, ठीक है? जैसे चैप्टर खत्म होगा वैसे हम आपको इसका पीडीएफ उपलब्ध करवा देंगे, आप लोग इसे क्या करना, देख लेना, ठीक है ना बच्चा? ठीक है ना बाबू? ठीक है, ओके। चलो, प्रिया शर्मा, रेनू चौधरी, रवि यादव, ठीक है। तो अब इसे मिटा दो, ये हो गया आपका। अब हम बात करते हैं तत्व और यौगिक की। देखो बेटा, मैंने तत्व तुमसे सबसे बोला था कि इनका परमाणु क्रमांक याद कर लो, संकेत याद कर लो। तो कुछ गधे तो ऐसे हैं जो याद नहीं करें। हाँ, एलिमेंट एंड कंपाउंड। अब ये बताओ कितने लोग इसमें ऐसे हैं, इतनी आत्माएं, महान आत्माएं हैं जिनको तत्वों के बारे में पता है? बोलो तत्व क्या होता है? सभी बोलो क्या होता है? स्पेलिंग सही है गलत है? तत्व क्या होता है जानते हो कि नहीं? दीपक यादव, कुछ समझ में आ रहा है? सभी बच्चे ये बताओ मुझे, आ, क्या आपको तत्व और उनके संकेत याद हैं? जैसे आप लोग एक छोटा सा क्वेश्चन बताओ मुझे, पोटास का संकेत क्या होगा? सभी बच्चे बोलो पोटास का संकेत क्या होगा? और एक रुकना, एक मिनट रुकना, चार्जिंग में लगा देता हूँ।
चलिए ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। तो फिर बता लिए आप लोग, ठीक है ठीक है। तो बेटा इस तरह से, अच्छा एक बात बताओ, कुल कितने तत्व हैं, मतलब तत्वों की संख्या कितनी है? शिवम कुमार जल्दी बताओ कितने हैं तत्व, कंप्लीट कितने हैं? हम्म ठीक है ठीक है बेटा, इस तरह से। अच्छा एक बात, चलिए अब हम बात करते हैं, सब छोड़ो जाने दो, किनारे रखो। आ, ये तो मैं ऐसे पूछ लिया। आ, देखो तत्व जो है वो पदार्थ का मूल रूप है। आप कहोगे फिर मूल रूप है तो मूल रूप कौन है नहीं? आ, मूल रूप वो नहीं है जिसमें कई प्रकार के मतलब तत्व शामिल होते हैं, एक प्रकार से दो या दो से अधिक, वो मूल रूप नहीं है। आ, वो मैं अभी आपको बताऊंगा डिटेल में, पहले तत्व के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। दो तरीके से पढ़ेंगे, एक तो व्यवहारिक तरीके से आपको समझाएंगे, एक आपकी किताबी भाषा समझाएंगे, तो दोनों समझ लो। किताबी भाषा है कि तत्व पदार्थ का जो है वो मूल रूप है जिसे रासायनिक प्रक्रिया द्वारा अन्य सरल पदार्थों में विभाजित नहीं किया जा सकता है। तत्व पदार्थ का वो मूल रूप है जिसे रासायनिक प्रक्रिया द्वारा अन्य पदार्थों में विभाजित नहीं किया जा सकता है। मतलब एक प्रकार से एकदम शुद्ध होता है वो, उसमें कुछ और नहीं निकल सकता है। नहीं, जैसे आप दूध देखे हो, दूध जैसे देखो घी निकल जाता है। हाँ, दूध में क्या होता है, प्रोटीन होता है, प्रोटीन होता है कि नहीं होता है ना, वसा होती है, हाँ फैट होता है दूध में, पानी होता है। तो दूध में तो वैसे भी तीन चीज़ दिख रहा है तुम्हें, तो दूध एक प्रकार का तत्व तो नहीं है।
मिल्क क्या है? तत्व है? नहीं है। तो तत्व के बारे में बात करें अगर हम, जैसे आप ले लो क्या, हाँ एक चीज़ और, तत्व के बारे में विशेष रूप से ये जान लो, तत्व हमेशा प्रायः जो है वो सभी ठोस अवस्था में पाए जाते हैं। किसमें? ठोस अवस्था में पाए जाते हैं। पारा एक अपवाद है, पारा जो है वो तत्व है लेकिन वो द्रव में होता है, बाकी और कोई भी आ, मतलब जो तत्व है वो ठोस में ही होता है, द्रव में नहीं होता है। अब तत्व वो है जैसे लोहा, सोना, चांदी। लोहा देखे हो भाई, लोहे का तुम्हारे घर में कोई चीज़ होगा क्या? लोहे में तुम कुछ और निकाल सकते हो क्या? हम्म? अगर लोहे का एक कोई छड़ है तो क्या उसमें चांदी निकलेगा? नहीं। विटामिन निकलेगी लोहे में? प्रोटीन निकलेगी क्या? लोहे में सोना निकलेगा? नहीं ना। यानी लोहा है तो वो सिर्फ लोहा है, वो में और कुछ नहीं है। बाकी आजकल के इस बर्बाद होती दुनिया में तो मिलावट का खेल चल ही रहा है, वो अलग बात है, लेकिन जो लोहा है, सच का लोहा है, उसमें दूसरा कुछ नहीं होगा। ठीक है। सोना, चांदी, ये सब क्या है? तत्व हैं। अभी इनके बारे में कुछ हम आपको व्यवहारिक बातें बताएंगे जो आपको क्लियर हो जाएंगी। बिल्कुल पूरा देखो क्लास को, जाना नहीं कहीं, ठीक है। तो बेटा देखो, सोना जो है वो भी क्या है? तत्व है। चांदी जो है क्या है? वो भी तत्व है। लेकिन ये तभी तक तत्व है जब तक ये शुद्ध है। अब भैया सोनार के यहाँ जाए, लोहे की चैन पे चांदी का पानी चढ़ा के बेच दिए तो वो शुद्ध नहीं है, फिर फिर वो तत्व तो नहीं रह गया, फिर वो यौगिक बन गया कह दो तो। हम्म फिर वो तत्व तो नहीं है। मतलब शुद्ध रहना चाहिए, उसमें और कुछ नहीं रहना चाहिए। समझ रहे हो ना नीरज कुमार? समझ में आ रहा है कुछ? समझ में आ रहा है बेटा? हाँ समझो, तत्व में जैसे चांदी हो गया, सोना हो गया, ये तुम समझ लिए। अब हम व्यवहारिक समझते हैं, ये सब थोड़ा कम ज्ञान समझ में आ रहा है। देखो व्यवहारिक में ये है बेटा कि वह पदार्थ या धातुएं जिनमें चमक होती है वो तत्व कहलाते हैं, ऐसे भी कह सकते हो। अब बताओ चमक किस में होती है? हम्म चमक किस में होती है? लोहा कहीं रखा है, लोहे का कोई प्लेट है, चादर है, उस पर टार्च मारोगे, लाइट मारोगे, चमकेगा, आँख चुंधी आएगी। हाँ होगा ना। चांदी है, सोना है, क्या है, चमकेगा। पहला गुण है क्या होती लोहे में, ओ सॉरी तत्व में। अब कहोगे कि ये तत्व से कहाँ पहुँच गए, हम धातु में पहुँच गए, तत्व का वर्गीकरण कर रहे हैं, ठीक है। हाँ तत्व तत्व में आप लोग जान लो लोहा भी तो तत्व है ही फिलहाल। मतलब तत्व को क्या बोलते हैं, एलिमेंट। अब बार बार एक ही वर्ड बोले जा रहे हैं, एक ही वर्ड बोले जा रहे हैं, तुम लोग को काफ़ी कंफ्यूजन हो रही होगी। तो पहले मैं टाइटल डालता हूँ तब तुम्हें समझ में आएगा बेटा, ऐसे समझ में कम आएगा ना। रुको एक मिनट।
टाइटल डालता हूँ तब समझ में आएगा, थोड़ा सा रुको। देखो हम बात कर रहे हैं एलिमेंट की, यानी तत्व की। तो इनमें जो उदाहरण है इनके, जैसे मान लो आ, सोना, चांदी, हाँ, लोहा और ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, मैंने बताया था ना, हाँ, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, ये सभी क्या हैं, तत्व हैं। अब देखो यहाँ से समझो, समझो, अरे भाई परमाणु क्रमांक और संकेत याद करते नहीं हो तत्व का, वही सब है जितने हैं, सब हैं। तत्वों की जो एक प्रकार से अगर बात करें कुल मिला के संख्या है तो वो सौ से ज़्यादा है, हंड्रेड प्लस है। अब इनके प्रकार होते हैं तत्व के, क्या होते हैं तत्व को हम वर्गीकरण करते हैं, इनको विभाजित करते हैं भिन्न भिन्न भागों में। किसमें? देखो तत्व को अलग अलग भागों में विभाजित किया जाता है इनकी क्वालिटियों के आधार पे, जिनमें होता है पहला धातु, दूसरा होता है अधातु, हाँ, तीसरा होता है उपधातु। ये इनका क्लासिफिकेशन है। किसका, किसका है बेटा ये एलिमेंट का जो क्लासिफिकेशन है वो तीन पार्ट में किया जाता है। मेटल ठीक है, मेटल नहीं है, यानी धातु, अधातु और उपधातु। अब देखो समझो, तत्व का कहानी खत्म हो गई, अब इसमें आ जाओ। धातुएं क्या हैं बताओ, धातुएं क्या हैं? ऐसा तत्व, ऐसा एलिमेंट जिसमें चमक होती है, आघातवर्धक गुण होते हैं। आघातवर्धक गुण का मतलब जिनको पीटा जाए तो फैल जाए, पसर जाए। लोहार देखे हो, लोहे का एक छड़ गरम करके रेड हो जाता है, उसको धय मुंगरा धय मुंगरा कैसे मारता है उससे, हथौड़ा से, तो वो चौड़ा हो जाता है। पहले बताओ कितने लोगों ने देखा है? यस बोलो। देखे हो? नहीं देखे हो? देखे हो ना। तो बच्चा जो तत्व होते हैं वो क्या होते हैं, उनमें आघातवर्धक गुण होता है, मतलब वो फैलते हैं। जैसे रांगा देखे हो, जिससे इलेक्ट्रॉनिक वाले लोग तार को जोड़ते हैं, टांका लगाते हैं, फैलता है वो भी ना। अगर तुम एक लकड़ी का डंडा ले लो, उसको हथौड़ा हथौड़ा खूंदो तो क्या होगा, फैलेगा वो? वो नहीं फैलेगा दादा, वो फट जाएगा, अलग अलग चूनी चूनी हो जाएगा ज़्यादा देर कूटोगे तो। हम्म, लेकिन वो फैलेगा नहीं। जबकि तुम अगर लोहा, सोना या चांदी उसको अगर खूनते हो तो वो क्या होगा, वो फैलता जाएगा, पतला होता जाएगा, लेकिन वो मिट्टी नहीं बनेगा, चूनी चूनी नहीं बनेगा। हम्म, हिमांशु वर्मा बेटा देखो बात ना करो, ठीक है, कोई भी बातचीत ना करो, पढ़ाई कर लो चुपचाप। तो तत्व की एक, सॉरी, धातु की एक खासियत होती है कि धातु में आघातवर्धक गुण होता है, अगर उनको पीटा जाए तो वो फैलते हैं, मतलब राखी नहीं बन जाते, मिट्टी नहीं बन जाते हैं। जैसे तुम एक ईंट ले लो, ईंट, ईंट एक तत्व तो नहीं है, अगर ईंट को हम हथौड़ा हथौड़ा खूंदें तो क्या होगा, वो मिट्टी बन जाएगा, राखी बन जाएगा, मतलब एकदम महीन महीन कण में टूट जाएगा। लेकिन अगर कोई लोहे का, सोने का, चांदी का, या फिर आपका ये सोडियम पोटेशियम जो है, ये सब चीज़ है, तो क्या होगा, वो उसमें ऐसा नहीं होगा, ठीक है। तो आगे देखो बात करते हैं, सॉरी ये सोडियम पोटेशियम तो हम लोग उसमें चले गए तत्व में, ये सब नहीं है, ठीक है। इनमें क्या है, सोना हो गया, लोहा हो गया, और सोना हो गया, लोहा हो गया, चांदी हो गई। इनके और भी गुण पहले समझ लो तब। देखो यहाँ पे बोलने में कुछ थोड़ा बहुत इधर उधर हो जाता है। अगला गुण क्या है, अगला गुण ये है बच्चा इनमें कि इनमें जो है तनन क्षमता होती है। क्या होता है, आ, देखो मैं लिख देता हूँ एक एक, तब बेहतर रहेगा। यहाँ पे समझते चलो। इनमें चमक होती है धातुओं में, आघातवर्धक गुण होता है जो मैं अभी डिस्क्राइब कर दिया, आघातवर्धक गुण होता है। इनमें तनन होता है, तनन। अब तुम कहोगे ये कौन बीमारी का नाम है, तनन क्या होता है जानते हो? इनको अगर खींचा जाए तो क्या होगा, वो तनती जाती हैं। जैसे तुम देखे हो कोई भी आ, मुझे बताओ जिसको खींचा जाए तो बढ़े, स्प्रिंग देखे हो, स्प्रिंग लगी होती है ना अधिकांश जगहों पे, भाई ढेर सारी दुनिया स्प्रिंग पे चल रही, गाड़ियों में लगी होती है, साकर में लगी होती है जो तुम्हें हचका नहीं लगता है गड्ढे में। अगर एक स्प्रिंग पकड़ के खींचोगे तो क्या होगा, फैलेगी, फिर छोड़ोगे ना थोबड़ा टूट जाएगा, हाँ मुंह उड़ जाएगा। अगर कोई पकड़ के इसे पकड़ा है उधर, थोड़ा सा इंटरनेट गड़बड़ है। प्रिया शर्मा, हाँ वीडियो चल गई है, ठीक है। तो देखो समझो इनमें क्या होता है, तनन क्षमता होती है। आगे अगर बात करें इसमें क्या होता है और क्या होता भाई, उष्मा तथा विद्युत के सुचालक होते हैं। कौन? धातुएं उष्मा तथा विद्युत का सुचालक होती हैं। इनका एक छोटा सा उदाहरण आप समझ लो। आपके सबके घर में बिजली है? बोलो, सबके घर में बिजली है? हम्म, है ना? बिजली कहाँ से आई है? खंभे से आई है ना। तुम यही तो जानोगे, तुम्हारे बाहर तो खंभे लगा घर के, तो खंभे में तार लगा है, देखे हो कि नहीं?
खंबे में तार लगा, रस्सी वस्सी तो नहीं लगी ना? हम्म, क्यों? क्योंकि रस्सी में करंट नहीं आएगा। जो खंबे में लगा है वो क्या है? वो एल्यूमिनियम का तार लगा होगा। कापर बहुत महंगा आता है, कापर का नहीं लगता है, मोटे मोटे तार जो एल्यूमिनियम के ही होते हैं। तो खंबे में क्या है? एल्यूमिनियम का तार लगा है। एल्यूमिनियम क्या है बेटा? एल्यूमिनियम एक धातु है। क्या है? धातु है। ठीक है, समझ रहे हो ना? हाँ, क्या है? एक धातु है। आपने देखा होगा अक्सर कहीं-कहीं ऐसे घटनाएं होती हैं जो लोग कटिया वटिया लगाते हैं, हम्म, अगर वो लोहे के कभी छड़ या डंडी से ट्राई कर लेते हैं ना, उसे में चिपक जाते हैं, छूटते नहीं हैं। क्यों? क्योंकि लोहा एक धातु है। अगर लोहे में करंट छुआ तो तुरंत काम तमाम हुआ। आपने ये भी सुना होगा अधिकांश कहीं कहीं ऐसे दुर्घटनाएं हो जाती हैं जहाँ पर गाड़ियाँ, ट्रक वगैरह बड़ी बड़ी जो हैं वो आ, क्या होता है, उन्हें खाली करते समय अगर ऊपर उठाते हैं डंपर तो लाइटों या तारों में टच कर जाता है, जल जाता है, फूक जाता है। क्यों? क्योंकि वो लोहे का बना होता है, उसमें करंट तुरंत दौड़ता है। इसको सबको तो तुम किनारे कर दो, खतरनाक चीज़ें हैं, आसान वाला समझ लो। तुम्हारे घर में गैस होगी, रोटी बनती है ना, रोटी बनती है ना, तो तुम एक काम करो, गैस जला लो। गैस जला करके कोई लोहे की छड़ हो अगर तुम्हारे घर में, देख लो, ट्राई कर लो बेटा सभी, हाँ, लोहे की छड़, लोहे का राड, या फिर कोई भी चीज़ ले लो लोहे का, जो भी हो, थोड़ा इतना बड़ा हो कम से कम, उसको क्या करो, गैस जला के ये उसका एक कोना गैस पे रख दो, एक कोना गैस पे रख दो, दस पंद्रह बीस मिनट रखे रहो, दूसरा कोना तुम पकड़े रहो, कुछ देर बाद देखोगे वो गर्म हो जाएगा। बोलो हो जाएगा कि नहीं? ऐसा क्यों होता है जानते हो? क्योंकि जो लोहा है वो एक धातु है। धातु उष्मा की क्या होती है? सुचालक होती है, यानी उसमें जो है उष्मा एक तरफ से दूसरी तरफ जाती है अपने आप। समझ रहे हो ना? आपने घरों में देखा होगा वायरिंग होती है, तार लगाया जाता है ना, तार में कौन सा लगता है? वायरिंग में कॉपर का लगता है। अरे भाई जो लाल लाल तरह होता है ना, सॉरी भूरा भूरा होता है, कॉपर का तार होता है। कभी देखे हो घरों की वायरिंग हो रही है उसमें रस्सी लगा दें अंदर अंदर में तार की जगह? नहीं ना। कहीं अगर करंट एक जगह से दूसरे जगह ले जाना होता है लाइट, तो क्या लगाते हैं? वायर लगाते हैं। वायर ऊपर से प्लास्टिक होता है, क्यों? हाँ, एक बहुत अच्छा चीज़ मिल रहा है। देखो बेटा, जो तार होता है जिनमें हम लोग बहुत सारी चीज़ें चलाते हैं, घर में उपकरण चलाते हैं, वायर ना, इधर साइड देखो तो जैसे मान लो टीवी है, टीवी तुम सबके घर में होगी, हाँ, तो ए में का आती है, एक केबल आती है मतलब लाइट वाली, अरे एक तो डिश उस वाली आती है, वो सब अलग है, लाइट वाली की बात करें भाई, लाइट आएगी तभी तो एलसीडी चमकेगी। तो ऊपर प्लास्टिक लगा होता है तार के, जिससे कोनो बचवा छुए तो करंट ना मारे। हाँ, जैसे कोनो बचवा अगर छू ले तो करंट ना मारे। जैसे देखो मैं दिखा रहा हूँ तुम्हें, यहाँ पे समझो, एक मिनट रुक जाओ, मैं तुम्हें सब कुछ दिखा दूंगा, प्रैक्टिकली दिखा दूंगा, बिल्कुल कहीं जाना नहीं। देखो समझो यहाँ पे आ, ला रहा हूँ भाई, निकल जा। हाँ हाँ यही वाला दो, ठीक है। एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, देखो देखो ये साइंस है, ये साइंस है बेटा। देखो यहाँ दिख रहा है, दिख रहा तुम्हें, ये क्या तार है, इसमें ऊपर ऊपर जो मैं पकड़ रखा हूँ, जो लाल पीला दिख रहा है ना, ये प्लास्टिक है, ये धातु नहीं है। इसको हम टच कर सकते हैं जब करंट इसमें दौड़ रहा हो, हम चिपकेंगे नहीं। लेकिन बच्चा खुदा ना खास्ता अगर तुम इसको बोर्ड में लगा करके, हाँ, और तुम इसको पकड़ लिए इधर वाला, तो कहाँ गया ये, ये इधर वाला पकड़ लिए, जो इसमें निकला है, देखो यहाँ ध्यान दो, अगर ये निकला है ना, ये भूरा भूरा, ये धातु है, तो तुम चिपके रह जाओगे उसी में। ऐसा कभी करना नहीं। हाँ, ये क्या धातु है, इसके अंदर जो कॉपर है वो क्या है, धातु है, जो ये छीलने के बाद निकलता है, इसलिए इसमें करंट लगता है, क्योंकि इसमें करंट दौड़ता है। जैसे हम लोग ज़मीन पे दौड़ सकते हैं, आसमान में नहीं, वैसे करंट जो है ज़मीन में दौड़ सकता है, का मतलब इस धातु में दौड़ सकता है, लेकिन इस वायर के ऊपर प्लास्टिक में नहीं दौड़ता है, प्लास्टिक में नहीं होता है। हाँ, कुछ लोग कहेंगे कभी कभी तो प्लास्टिक में भी करंट लग जाता है। हाँ, ये सही बात है, कभी कभी घटनाएं होती हैं, प्लास्टिक में भी करंट लग जाता है। जब सीलन होती, नमी बहुत ज़्यादा होती है, तो क्या होता है, आपको मालूम है कि अगर पानी में कोई तार भीगा है, कोई इंसान खूब अच्छे से भीगा है, वाटर क्या है, वाटर क्या है, उष्मा का सुचालक है। अगर तुम एक थरिया में पानी भर लो या एक प्लास्टिक के बर्तन में पानी रख लो, प्लास्टिक के बर्तन में कोई भी अगर बल्ब जला रहे हो और उस तार का एक सिरा उस मग्गे में इधर से डुबो दो, दूसरा उधर से डुबो दो, भले वो प्लास्टिक का मग्गा है, पानी से भी करंट फैलता है, समझ रहे हो ना। तो कभी ऐसा मत करना, सावधान रहना। अगर किसी पानी में या कहीं भरा है पानी ऐसा जहाँ करंट दौड़ रहा है या कोई तार गिरा हुआ है, तो वहाँ बिल्कुल नहीं जाना। हुँ? हाथ अगर हमारे भीगे हों, मान लो नहा के आ रहे हो, तुम लेटरिन से निकल के आ रहे हो, तब जाके तुरंत लाइट का बोर्ड नहीं टच करना, नहीं तुम उसमें चिपक सकते हो। क्योंकि हाथ जब भीगा है, मान लो पानी गिर रहा है, अब तुमने स्विच को टच किया, तुम्हारे अंगुली से पानी एक आध बूंद स्विच पे टपका और वो पानी अंदर चला गया स्विच में, और वो पानी का कनेक्शन हो गया कहाँ, लाइट से डायरेक्ट, और तुम उसमें टच किए, तुम चिपक गए। इसलिए अगर कभी भी हमारे हाथ पांव गीले हों तो कभी भी बिजली का स्विच का उपयोग नहीं करना चाहिए, यहाँ से ये समझ लो, ठीक है, सुन रहे हो ना। जब हमारे हाथ पांव गीले हों तो कभी भी विद्युत स्विच का उपयोग नहीं करना चाहिए। मतलब कोई भी बिजली का अगर बल्ब जल रहा है, जलने दो, पहले तुम पोंछ पाँच लो हाथ पैर, तभी छूना। दूसरी बात और, दूसरी बात और क्या है, वो मैं बाद में बताऊंगा। ये जो गधे लोग चैटिंग कर रहे हैं इनको मैं क्या करूं, गरिया दूं का? हाँ तो तुम कहोगे अभी गुरुजी बड़े खतरनाक हैं। भैया पढ़ लो बाबू, पढ़ लो, हाँ पढ़ लो, काहे को बातचीत कर रहे हो, पढ़ लो, समझो आगे। तो हम लोग बात कर रहे हैं धातु के बारे में। धातु में क्या होती है? तनता होती है, विद्युत और उष्मा की सुचालक होती हैं धातुएं, धातुओं में चमक होती है। ये तो कुछ गुण हो गए ना इंपॉर्टेंट जो तुम समझ गए। इसमें आघातवर्धक गुण होता है, इनको ठोकने पीटने पे फैलती हैं। तो ये हो गया क्या धातु। इसके जस्ट विपरीत, इसके जस्ट विपरीत जो है वो क्या है? अधातु है। ठीक है, अधातु के बारे में भी चर्चा करें का। तो और भी कुछ चीज़ें हैं यहाँ पर, रुको एक मिनट में बात करता हूँ उसके बारे में। आ, बच्चा धातुओं के बारे में आज अच्छे से पढ़ लो जिससे तुम्हें दोबारा ना पढ़ना पड़े। ठीक है, तो सब पढ़ तो लिए, हाँ ठीक है, हो गया ना। मैंने ऑक्सीजन वगैरह क्या धातु में बताया था क्या? तत्व है वो सब, धातु नहीं है। ठीक है, हाँ तो बेटा जो अधातु है इसके बारे में बात कर लें। अधातु क्या होती है? जस्ट इसकी उल्टी होती है। अगर कोई अधातु है उसको तुम ठोंकते पीटते हो तो वो फैलेगी नहीं, वो भूरा भूरा हो जाएगी, चूनी हो जाएगी, मिट्टी बन जाएगी। मिट्टी बनने का मतलब है नहीं कि वो मिट्टी हो जाएगी ज़मीन वाली, नहीं। जैसे मान लो ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन को तुम ठोस अवस्था में कर लिए उसको प्रेशर दे करके, ऑक्सीजन को तुम अगर तोड़ोगे तो फैलेगी नहीं, उसकी चादर नहीं बनेगी ऑक्सीजन की, कि ऑक्सीजन की चादर ला के अपने घर में लगा लें, वो राखी की तरह मिट्टी की तरह महीन महीन हो जाएगी। ठीक है, जैसे इसमें अगर और बात करें हम, हाइड्रोजन है, क्लोरीन है, ये सभी क्या हैं? अधातुएँ हैं। इनमें तनता वगैरह नहीं पाई जाती, चमक भी नहीं पाई जाती है। ऑक्सीजन, हाइड्रोजन ये सब जो हैं इसमें चमक नहीं होती कि चमके, नहीं, जबकि धातुओं में क्या होती? चमक होती है। तो ये धातुओं के उदाहरण हो गए। हाँ। अधातुएं ताप और विद्युत की कुचालक होती हैं। क्या होती हैं? कुचालक होती हैं, मतलब इनमें करंट नहीं दौड़ सकता है।
इसमें करंट नहीं दौड़ सकता है, समझ रहे हो ना। जैसे प्लास्टिक ही ले लो, आपने वो देखा है चीनी मिट्टी। अब कहोगे चीनी मिट्टी कौन से जानवर का नाम है? देखो बच्चा, जो खंभा आपके आसपास लगा होगा घर के अगर, तो खंभे में क्या है वो लगा होता है एक गोला गोला, देखे हो मिट्टी की तरह का, जिसमें तार लपेटे होते हैं, देखे हो कि नहीं? घर में तुम्हारे बोर्ड लगा होगा तो वहाँ पे फ्यूज लगा होगा, पहले ज़माने में आता था, अब तो एमसीबी आता है, कुट कट गिरा देते हैं। फ्यूज लगा होता था, कभी कभी निकालते समय नीचे गिर जाता था, फूट जाता था वो। जो लोग होंगे कुछ थोड़ा समझदार या फिर थोड़ा पुराने घर से, उनके घर में अभी भी लगा होगा। तो फ्यूज क्या होता बेटा, वो मिट्टी का ही होता था, चीनी मिट्टी का। वो कुचालक होता था, मतलब वो धातु नहीं होती थी, उसके अंदर तार लगा होता था जो एक दूसरे को जोड़ता था, वो तो सुचालक था जिससे पूरे घर की लाइट चलती थी। लेकिन जिसको हम पकड़ के खींचते थे वो क्या था, मिट्टी था, वो अधातु था, धातु नहीं था, नहीं तो हमारा करंट लग जाता है ऐसे। तो जो अधातुएं होती हैं उनमें करंट नहीं दौड़ता है, वो उष्मा की सुचालक नहीं होती है, ठीक है। सोनू प्रजापति लगा हुआ है, अच्छा। अंकित आर्या, देखो बेटा जो भी तुम्हारे घर में हो रहा, आसपास तुम्हारी ज़िंदगी में हो रहा, सब साइंस है, सब कुछ साइंस है। ये जो चैटिंग कर रहे हैं ना, इसमें भी साइंस है, क्योंकि जब अवस्था चल रही ना तुम लोगों की, ये क्या बोलते हैं, नौ में हो तो चौदह से सत्रह साल, सोलह साल की, ये भी क्या है, साइंस है, क्योंकि तुम्हारे अंदर उस तरह का हार्मोन स्रावित हो रहा है। तुम्हें लग रहा है कि कोई लड़की बात करे तो बड़ा मज़ा आएगा, हुँ? लड़कियों को लग रहा है अगर लड़कों से बात करें तो बड़ा मज़ा आएगा। लेकिन आपके पड़ोस में आपके दादा दादी बैठे होंगे, वो नहीं सोचते हैं अब कि भैया दादी से बात करें तो बड़ा मज़ा आएगा। हाँ, अंकल आंटी में थोड़ा थोड़ा रहता है, लेकिन दादा दादी होते हुए जब एकदम बुढ़े हो जाते हैं तब नहीं रहता उतना। क्यों? क्योंकि जब इस अवस्था में हो तुम्हारे अंदर बहुत भारी मात्रा में हार्मोन स्रावित होता है। किसी अच्छी सी खूब सुंदर सी बढ़िया सी लड़की को देख लिए, भले वो लीपी पोती मेकअप लगाई है, तो तुम्हें बहुत बड़ा आकर्षण होगा, क्योंकि तुम्हारे अंदर देखते मान हार्मोन स्रावित होगा, नहीं भाई बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी है, बात करो इससे, इससे फ्रेंडशिप कर लो। लेकिन अंकल जी डंडा लेके जा रहे हैं ठेंगते हुए, दादाजी कहीं कोई बुढ़िया दिख रही है, लड़की दिख रही, कोई दिख रहा है, उनको उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि उनके अंदर अब वो हार्मोन्स जो है नाम मात्र का बचा है। समझ रहे हो ना? तो इसमें भी क्या है, साइंस है। तो ये हमारी जो ज़िंदगी है ना, पूरी साइंस ही है, समझ रहे हो ना? तुम लोग बात कर रहे हो ना, मैं इसलिए बता रहा हूँ। तो ये और हाँ एक चीज़ और, जो लोग कहते हैं ना, तुम लोग को मैं पहले से बता दूं, समझ जाओ कि मेरा दिल तोड़ दिया, मेरा दिल टूट गया, हाँ बेवफाई कर लिया, मेरा दिल तोड़ दिया। तुम लोग बड़े समझदार हो, बच्चे नहीं हो। हाँ बच्चे तो वो छोटे वाले होते हैं। तो बच्चा देखो, दिल उल किसी का टूटता नहीं है। और साइंस ये भी कहती है कि अगर किसी का एक बार दिल टूट गया ना तो वो कभी जुड़ता नहीं है। एक बार दिल टूट गया तो इंसान मर जाता है, वो जिंदा नहीं रह सकता है। तो अब दोबारा ये मत कहना किसी से तुमने मेरा दिल तोड़ दिया, क्योंकि पढ़े लिखे हो ना। हाँ अगर कोई दिल तोड़ देगा तुम्हारा तो तुम बचोगे नहीं। तुम्हारा दिल तोड़ने का मतलब तुम्हारी हत्या कर दिया, मर्डर कर दिया। हिमांशु बेटा काहे परेशान कर रहे हो? हाँ मिस्टर हिमांशु, आठ बजे क्लास है कक्षा दस वालों की, अरे बहुत मारेंगे गरियाएंगे। चलो ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को। आठ बजे दस वालों की क्लास है, ठीक है, PVR STUDY इलाहाबाद पर, जो अगर कोई दस में है तो आ जाए, जल्दी दौड़ के आ जाओ, आ जाओ बेटा।